हाय दोस्तों, क्या हालचाल? I hope सभी का हालचाल काफ़ी बढ़िया होगा एंड काफ़ी मस्त तरीके से आप लोग गर्मी का आनंद ले रहे होंगे। क्यों? क्योंकि इतनी अच्छी गर्मी पड़ी है, इतनी अच्छी गर्मी पड़ी है, इतनी अच्छी गर्मी पड़ी है कि इससे पहले तो कभी पड़ी ही ना। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जोक्स अपार्ट, आज का वीडियो BTECH वालों के लिए है जिन्होंने इंजीनियरिंग कर रखी है बट वो अपनी ज़िंदगी से काफ़ी ज़्यादा हताश है। एक टाइम ऐसा था जब थ्री इडियट मूवी निकला था, रिलीज़ हुआ था, तो उस टाइम इंजीनियर का मतलब कि मानो होड़ लग गया हो। जैसे कि यूपीएससी में कंपटीशन किसने बढ़ाया है? राजकुमार राव ने बढ़ाया है। मेरा इंतकाम देखेगी आपने, मतलब तो देख ही रखा है डेफिनेटली। और वैसे ही इंजीनियरिंग का जो होड़ है ना, वो थ्री इडियट की वजह से ही वो काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में, कहते हैं ना कि जिस चीज़ की हवा चलती है भाई, लहर हवा सब कुछ उधर ही चला जाता है, तो वही बात है। लेकिन आज की डेट में ऐसा नहीं है। जिन्होंने BTECH कर रखा है बाकी भाई वो काफ़ी अपने ज़िंदगी से परेशान हो गए हैं और इतना इतना पैसा इन्वेस्ट करने के बाद भी उतना रिटर्निंग नहीं मिल रहा है, तो टेंशन तो होगा ही ऑब्वियसली। लेकिन भाई टेंशन नहीं ना, बिल्कुल टेंशन नहीं, इसका भी ऑप्शन है, हर चीज़ का ऑप्शन है। चलिए स्टार्ट करते हैं। So today's videos is about engineer who have done BTech from different branches like mechanical, electrical, civil except computer science. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने BTECH कर रखा है बट वो computer science के फील्ड से बिलोंग नहीं करते हैं, उनका ब्रांच computer science नहीं है, बट फिर भी वो कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीख के, कोई कोर्सेज सीख के लाखों रुपए कमा रहे हैं और उनको salary package minimum starting salary ten L P A plus C T C उनको मिल रही है। तो कैसे मिल रही है और ऐसे ऐसा हम क्या कर सकते हैं, हम कौन सा कोर्सेज अवेल कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं और जिससे कि हमारी भी सैलरी पैकेज उतनी भी हो। चलिए स्टार्ट करते हैं। If I talk about top if I talk about top three BTech branches तो कौन कौन सी है? I hope आप लोगों को पता ही होगा। नंबर वन पे computer science है, नंबर टू पे मैकेनिकल है, नंबर थ्री पे सिविल इंजीनियर है। ओके, बट आज के डेट में जितना ज़्यादा computer science का डिमांड है उतना ज़्यादा मैकेनिकल और सिविल का डिमांड नहीं है। ऑल्दो कि आपने बहुत अच्छी पढ़ाई कर रखी है, आप जब तक कोई गवर्नमेंट कॉलेज से नहीं हो, किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज से आपने मैकेनिकल, सिविल और ये सब नहीं कर रखा है, तो आप चाहे जितनी भी मेहनत कर लो कोई फ़ायदा नहीं है, आपको पैसा तो उतना ही मिलना है जितना और सबको मिल रहा है। लेकिन computer science जिन्होंने वाकई में दिल लगा के पढ़ाई कर रखा है उनको काफ़ी ज़्यादा, उनके लिए सबसे पहले बात है कि स्कोप भी काफ़ी ज़्यादा है और थोड़ी बहुत अच्छी से कोडिंग उन्हें करने आती है, बेसिक उनको पता है और आगे वो इंटरेस्टेड है computer science के फील्ड में, तो भाई आप सोच भी नहीं सकते हो। आपकी स्टार्टिंग सैलरी जो होगी ना वो टेन एल पी ए होगी और मैक्सिमम तो कितने भी हो सकती है। तो इसी पे आज हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं डिस्कस करूँगी कौन कौन सा जॉब आपको प्रेफर किया जाएगा, कौन कौन से पोस्ट पे आपकी हायरिंग होगी। फिर मैं बताऊंगी कि उस पोस्ट के लिए कौन कौन सा कोर्सेज आपको पढ़ना है, कौन कौन सा कोर्सेज आपको अवेल करना है और अपने आप पे काम करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसी बात पे।
Computer science is the dominant domain in the current ecosystem in the क्या एजुकेशन, ये तो आपको पता ही है। मतलब computer science जितना डोमिनेटिंग डोमिन डोमेन हो चुका है ना आज के डेट में, उतना कोई भी मतलब फील्ड में है ही नहीं। जिसके मुंह से भी सुनो भाई ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीख लो, ये पांच स्किल सीख लो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से रिलेटेड, या फिर कोई और कोर्सेज कर लो, आप लाखों कमा सकते हो। तो वो लोग ऐसे ही नहीं बोल रहे भाई, जो चल रहा है वो मतलब कि वाकई में वैसा ही चल रहा है तभी वो बोल रहे हैं। तो मैं बात करूँ सॉफ्टवेयर डेवलपर का काफ़ी ज़्यादा डिमांड है, सॉफ्टवेयर डेवलपर का काफ़ी ज़्यादा डिमांड है आज के डेट में। और मिनिमम जो उनकी सैलरी है ना, मिनिमम सैलरी वो पंद्रह लाख पर एनम है और मैक्सिमम तो कितना भी जा सकता है, sky is the limit. Number two पे मैं बात करूँ तो वेबसाइट डेवलपर। वेबसाइट डेवलपर में आपका फ्रंट एंड भी आ गया और बैक एंड भी आ गया। फ्रंट एंड मतलब होता है किसी भी वेबसाइट पे जो भी आपको इंटरफेस दिख रहा है, उसमें लॉगिन पेज होगा, उसमें आपका क्वेरी सेक्शन होगा, किसी भी अगर मैं कॉलेज की बात करूँ तो उसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा, कौन-कौन से कोर्सेज़ के लिए आप एलिजिबल हो कि नहीं हो, कौन-कौन से कोर्सेज़ में आपका कितना फ़ीस लगेगा, जो भी है डिटेल्स वगैरह जो भी रहता है, मतलब जो भी आपको दिखता है आपको अपनी आंखों से, तो वो आपका क्या होता है, फ्रंट एंड होता है। लेकिन भाई वेबसाइट वैसे तो वैसे नहीं बनी है ना, उसको भी किसी ने बनाया है, तो उसके पीछे का जो पार्ट होता है जिसको हम लोग computer science के लैंग्वेज में एब्स्ट्रैक्शन बोलते हैं, जो अननेसेसरी चीज़ें जो कि हाइड कर दी जाती है यूज़र से, इसी को हम लोग एब्स्ट्रैक्शन बोलते हैं। तो बैकएंड मतलब जो कोडिंग की गई है, जैसे कि गूगल हमारा सर्च इंजन है, तो गूगल जैसा आपको दिखता है, जैसा इंटरफेस है, तो वो भी तो किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से बना होगा ना, कैसे बन सकता है। तो कौन-कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज इसमें यूज़ की गई है, C, C plus plus, Java, JavaScript, आपका जावा नोड, H T M L, C S S, और इतनी सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को यूज़ करने के बाद आपको पूरा का पूरा आपको बिल्डअप दिखाई देता है गूगल सर्च इंजन, तो उसी को हम लोग बैक एंड पार्ट बोलते हैं। तो फुल स्टैक डेवलपर का काफ़ी ज़्यादा डिमांड है, वेबसाइट डेवलपर का भी काफ़ी ज़्यादा डिमांड है। अगर आप किसी भी एक लैंग्वेज को पकड़ के उस पर कमांड कर लेते हैं तो आपका एज ए लैंग्वेज प्रोग्रामर भी आपको आपका हायरिंग होता है। Language programmer in the sense मतलब कि अभी सबसे ज़्यादा है, अगर आप जावा सीख लेते हो तो जावा आपको पता है एक एंड्रॉयड बेस्ड आपका प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। आप सिर्फ और सिर्फ जावा अगर सीख लेते हो तो भी आप भले ही कोई आपको नौकरी दे या ना दे, फिर डेफिनेटली देगा, क्यों नहीं देगा। लेकिन अगर आप खुद का स्टार्टअप भी कर सकते हो, आप घर में बैठे बैठे एप्लीकेशन बना करके आप लाखों रुपए कमा सकते हो। और आपको पता है कि आज के डेट में अगर आप एप्लीकेशन बनाते हो ना तो आपके पास कितने पैसे हैं, मतलब लाखों पैसे हो सकते हैं, आप सोच भी नहीं सकते हैं। उसके मैं बाद में बात करूँ सॉफ्टवेयर एनालिस्ट। सॉफ्टवेयर एनालिस्ट एक ऐसा पोस्ट है जिसमें लोग सोचते हैं ना कि भाई जिन्होंने बीसीए कर रखा है, एमसीए कर रखा है या फिर BTECH कर रखा है computer science से, बस उन्हीं का स्कोप है और बाकियों का स्कोप नहीं है। तो ये जो मतलब थॉट प्रोसेस है ना वो बिल्कुल गलत है, मतलब डेफिनेटली आपका गलत है।
ऐसे बंदे जिन्होंने बीएससी कर रखा है और बीकॉम कर रखा है, इवन बीबीए कर रखा है, वो बंदे भी आईटी फील्ड में जा रहे हैं, उनको भी कंपनियां ले रही हैं। क्यों ले रही हैं? क्योंकि उनको बेसिक नॉलेज होता है। अब देखिए, टीसीएस में और इन्फोसिस में मैंने एग्ज़ाम दिया है तो सभी को ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट तो क्लियर करना ही होता है, जिसमें आपका रीजनिंग, मैथ्स, इंग्लिश और आपका प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से थोड़ा बहुत बेसिक और कोडिंग रहता है, तो ये तो आपको क्लियर करना ही होगा। तो आप यूट्यूब में भी जाके सर्च कर लोगे, बहुत सारा ऐसा आपको वीडियो देखने को मिल जाएगा जहाँ पे नॉन आईटी बैकग्राउंड, जिन्होंने बीएससी कर रखा है, बीकॉम कर रखा है, बट फिर भी उनकी हायरिंग हुई है टीसीएस में, इन्फोसिस में एज ए ऑपरेशन एग्जीक्यूटिव। उसको क्या बोलते हैं, एज ए ऑपरेशन एग्जीक्यूटिव या फिर सिस्टम एनालिस्ट। उनको थोड़ा बहुत नॉलेज होता है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पे, और आपको जिस भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में इंटरेस्ट है फिर बाद में आपको वो ट्रेनिंग दी जाती है, आप फिर थोड़ा बहुत सीख के फिर आप लाइव प्रोजेक्ट पे काम करते हो। तो सिस्टम एनालिस्ट भी आपका एक आपका क्या है पोस्ट जिसमें आपकी हायरिंग हो सकती है। तो कितने मैंने बताया, छः बताए। सबसे पहले सॉफ्टवेयर डेवलपर, सेकंड में आपका वेब डेवलपर, थर्ड में आपका फुल स्टैक डेवलपर, फोर्थ में आपका क्या लैंग्वेज प्रोग्रामर, फिफ्थ में आपका सिस्टम एनालिस्ट और छठा है आपका software testing professional. Software testing professional means means वही, अगर आपको किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पे कमांड है तो आप सॉफ्टवेयर टेस्टिंग प्रोफेशनल भी आप हायर किए जाते हो। और स्पेशली इसमें ज़्यादा चांस BTECH वालों का होता है, इसमें नॉन आईटी वालों को उतना प्रेफर नहीं करते हैं, तो BTECH वालों का काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्कोप है। चलिए अब आपको तो पता चल गया कि कौन कौन सा पोस्ट है जिसमें आपकी हायरिंग हो सकती है, और इट डजेंट मैटर कि आप कौन से ब्रांच से हैं, कौन से फील्ड से हैं, कौन से स्ट्रीम से आपने कर रखा है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। मेन फ़र्क पड़ता है कि आपके पास नॉलेज है कि नहीं है। वैसे भी आपको पता ही है, अन अकेडमी, अन अकेडमी वो क्या कहते हैं, ये कौन सा वेब आपका एग्ज़ाम चलता है, क्या बोलते हैं उसको, समथिंग, उसका भी नाम एग्जैक्टली मेरे को याद नहीं आ रहा है, क्या नाम था उसका, जो भी नाम था। तो उसमें आपका क्या होता है, एग्ज़ाम लिया जाता है और उसमें कुछ exactly I don't remember right now, खैर इसके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे। कोर्सेज़ की अगर मैं कोर्सेज़ की बात करूँ तो सबसे पहले सॉफ्टवेयर डेवलपर बनने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का कोर्स आप चाहिए, कोई भी यूडेमी वगैरह पे भी आपको मिल जाएगा। ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपको सर्टिफिकेट शो करना पड़ता है, कोई सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट शो करने की ज़रूरत नहीं है। बस आप रिज्यूमे में लिख देना कि स्किल में कि आप सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट आपने कहीं से भी कर रखा है और आपको आता है, ठीक है। तो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का कोर्स अवेल कीजिए, यूडेमी पे मिल जाएगा। यूडेमी में आपको 500 वैसे लगाने नहीं पड़ेंगे, और वैसा टोरेंट एक नाम का है, आ, मतलब एप्लीकेशन है, वहाँ से तो हम लोगों ने फ्री में ही डाउनलोड कर लिया है, ठीक है। तो वहाँ पे जाकर के आप फ्री में अवेल कर सकते हैं। दूसरा आपका full stack developer, full stack developer का काफ़ी ज़्यादा डिमांड है, तो वो आप कोर्स कर लेते हो तो भाई आपकी जो ज़िंदगी है ना, ऐसे तो अभी रेल पे मतलब कि ऐसे सोई हुई है और फिर ऐसे हवा में उड़ने लगेगी एकदम रॉकेट साइंस के जैसे, ठीक है। तो ये है। और तीसरा मैं बात करूँ सॉफ्टवेयर एनालिस्ट के लिए, तो मैंने बता ही दिया कि किसी भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पे आपका कमांड होना चाहिए, आपको जिसमें भी इंटरेस्ट है। C plus plus, C plus plus बहुत बेसिक है, स्पेशली मैं रिकमेंड करूँगी कि आप जावा, जावा पे आप कमांड कर लो तो बहुत ज़्यादा अच्छा है। उसके बाद आपका क्या था, डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर। डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर भी एक पोस्ट है जिसमें आपको डी बी एम एस का नॉलेज होना चाहिए, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का आपको नॉलेज होना चाहिए। अगर आपने D B M S related कोई कोर्स कर रखा है या फिर आपको बेसिक नॉलेज भी है तो आप डी बी एम एस करके डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर वाली पोस्ट में आपकी हायरिंग हो सकती है। उसके बाद लैंग्वेज प्रोग्रामर मैंने बता ही दिया, किसी भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को पकड़ लो। उसके बाद डेटा साइंस, डेटा साइंस मतलब काफ़ी मोस्ट प्रेफरेबल कोर्सेस है और मोस्ट डिमांडिंग कोर्सेस है। अगर आप डेटा साइंस का कोर्स कर लेते हो ना तो बॉस आपकी ज़िंदगी मतलब कहाँ से कहाँ चली जाएगी, आप कितने पैसे कमाओगे, मतलब कि वो होता है ना, आप सोच रहे हो कितने ऐसे लोग हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, जहाँ पे चार साल पाँच साल के लिए, पाँच साल से मतलब कि नहीं हो रहा है, मतलब हायरिंग नहीं हो रही है। तो अगर आप वाकई में अगर एक साल भी शिद्दत से दे देते हो ना, एक साल तो छोड़ो, अगर छः महीना भी अगर आप शिद्दत से दे देते हो तो आपकी नौकरी पक्की है, डेफिनेटली पक्की है, ये मेरी गारंटी है, अगर आप वाकई मेहनत करके मन लगा के पढ़ रहे हो तो। उसके बाद है आपका A I and machine learning, artificial intelligence और मशीन लर्निंग, मतलब मोस्ट फेवरेट क्वेश्चन बन चुका है इंटरव्यूअर का कि do you know something about A I and machine learning, what is the main difference between A I and machine learning, what is deep learning, give some technology which works upon A I and M L. तो ये सब क्वेश्चन जो है वो काफ़ी आपका ऑन डिमांडिंग क्वेश्चन है। तो ये भी मतलब कि अगर आप कोशिश कर लेते हो ए आई और एम एल पे तो मतलब बहुत अच्छा है। उसके बाद आपका छठा मैं बोलूँगी एनिमेशन एंड वी एफ एक्स। अगर आप एनिमेशन का कोर्स कर लेते हो तो आपको एज ए एनिमेटेड, एनिमेटेड, ये में वीडियो वगैरह में जो भी होता है उसमें आपको क्या मिल जाएगा, उसमें आपकी हायरिंग हो जाएगी। कौन कौन से टॉपिक पे आपको डिस्कस करना पड़ेगा, एनिमेशन में आपको विजुअल इफेक्ट पे, एनिमेशन पे थ्री डी टेक्नोलॉजी और ग्राफिक्स, ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा। तो एज ए ग्राफिक डिज़ाइनर आपकी हायरिंग हो जाती है। उसके बाद है cyber security courses. Cyber security courses कर लेते हो ना तो आपको पता है कि most demanding and most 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 trending आपका कोर्स ये चल रहा है। और ऐसा नहीं कि जो भी कोर्सेज मैं आपको बता रही हूँ आपको पता भी है वो अभी के लिए ही है, अभी लहर चला computer science का तो बस अभी के लिए ही, नहीं ऐसा नहीं है। 2017 में आपको पता है 2017 से इंटरनेट काफ़ी ज़्यादा बूम किया है। उसके बाद जो, अ, इंसान का एक होता है ना जो आपका पॉइंट ऑफ व्यू, वो काफ़ी ज़्यादा चेंज हो चुका है और बहुत सारी चीज़ें भी चेंज हो चुकी है। तो Computer science आज भी है, दस साल के बाद भी रहेगा, बीस साल के बाद भी रहेगा। तो आने वाला जो आपका है ना फ्यूचर, वो टोटली आपका कंप्यूटर साइंस बेस्ड ही होगा। तो मेरा तो कहना है कि कोई भी कोर्स कर लो, थोड़े बहुत पैसे लगेंगे। अब ये मत सोचना कि थोड़े बहुत पैसे लगेंगे तो मैं जो काम कर रहा हूँ वही करता हूँ, नहीं। अगर थोड़े पैसे लग भी रहे हैं तो वो आपका इन्वेस्टमेंट है। अगर आप वाकई मन लगा के पढ़ लेते हैं तो आपको उससे ज़्यादा मल्टीपल टाइम्स आपको रिटर्निंग मिलेगी, ये बात आपको समझना है। और सबसे ज़्यादा last but not the least और सबसे बूमिंग अगर मैं कोर्सेज़ की बात करूँ तो ब्लॉकचेन डेवलपमेंट। ब्लॉकचेन डेवलपमेंट के बारे में किसको नहीं पता है। आज के डेट में बिटकॉइन, क्रिप्टो करेंसी किस पे काम कर रही है? ब्लॉकचेन डेवलपमेंट पे काम कर रही है। अगर आप ब्लॉकचेन डेवलपमेंट का कोर्स कर लेते हो ना तो मिनिमम आपको सिक्सटी एल पी ए प्लस आपको सी टी सी आपको सैलरी पैकेज मिलेगी, साठ लाख पर महीने पर एनम। सोच रहे हो आप कितना ज़्यादा है। आज के डेट में जितने भी बैंक हैं, जितने भी हॉस्पिटल हैं, आपका ब्लॉकचेन डेवलपमेंट को ये कर रहे हैं, काम में ला रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम हैं, बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम हैं जो कि ब्लॉकचेन डेवलपमेंट पे वो लोग शिफ्ट कर रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि ब्लॉकचेन डेवलपमेंट एक ऐसा आपका क्या बोलते हैं डेवलपमेंट है जिसमें कोई भी डेटा लीक नहीं हो सकता है, कोई भी डेटा लीक नहीं हो सकता है। इन अ सेंस कहने का मतलब है आप लोग सभी कोई अवेयर है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से अवेयर है, आप लोग फेसबुक, इंस्टाग्राम ये सब यूज़ करते हैं, तो आपका जो डेटा है, आपका जो भी डेटा है, आपका नेम हो गया, एड्रेस हो गया, फ़ोटो हो गया, what ever it may be, आपका जो भी डेटा है वो क्या है, फेसबुक के पास पड़ा है, ठीक है। एंड जब भी वो चाहे उसको चेंज कर सकते हैं, whenever they want they can change your personal details, but in blockchain development they won't be. Blockchain development में ऐसा नहीं हो सकता है, आपका जो डेटा है वो आपका एक दूसरे से कनेक्टेड हो सक कनेक्टेड है, और अगर कोई इंसान हैक भी करना चाहे तो उसको मिनिमम दस साल लगेगा, और एक बार वो हैक कर भी लिया ना तो कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वो जो आपका चेन है ना वो आपका हमेशा आपका क्या होता है उसमें चेंजेस होते रहता है। ऐसे तो नहीं समझा पाऊँगी, किसी एक सब सेपरेट वीडियो में समझा दूँगी कि कैसे ब्लॉकचेन डेवलपमेंट है। तो वो हैक भी कर लेना तो कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वो हमेशा चेंज होते रहता है। तो इसमें डेटा आपका कभी भी लीक नहीं हो सकता है। तो ब्लॉकचेन डेवलपमेंट काफ़ी ज़्यादा डिमांडिंग है। तो ये सब सारे कोर्सेस है, अगर आप कर लेते हो तो आपकी लाइफ काफ़ी ज़्यादा अच्छी होगी। और आने वाला जो फ्यूचर है आगे का अगर आप देखो तो पूरा का पूरा सिस्टम ही आपका कंप्यूटर साइंस बेस्ड हो जाएगा। तो ये सब आपको ध्यान रखना है जो भी मैंने बताया। अब आपकी मर्ज़ी कि आपको क्या करना है। देखिए ये चीज़ तो आपको पता होगा ना कि आपको ज़िंदगी में क्या चाहिए। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो कि दस बीस हज़ार कमा के अपना ज़िंदगी बोलते हैं कि हाँ भाई मैं इतना ही कमा सकता, इससे ज़्यादा मैं बढ़ नहीं सकता हूँ। जो बचपन से हमें यही सिखाया जाता है ना कि भाई अगर कोई चीज़ आपको पसंद आ गई है तो हमें यही बोला जाता है कि वो मत देखो, वो हमारे लायक का नहीं है, वो हमारे औकात का नहीं है, हम लोग वो ख़रीद नहीं सकते हैं। अगर उसी जगह पे हम लोग ये बोले, अपने बच्चे को ये समझाएं कि बिल्कुल ख़रीद सकते हो, लेकिन तब ख़रीद सकते हो जब मेहनत करो खुद से और खुद से कमा के वो तुम डेफिनेटली वो चीज़ खरीद सकते हो, तब जो एनर्जी डेवलप होगी ना, तब जो पॉजिटिव वाइब्स डेवलप होती है आप उसी टाइम बच्चे को बोल दे रहे कि भाई ये हमारे औकात का नहीं है, तो वो बच्चा मेहनत करेगा क्या? क्यों मेहनत करेगा कि भाई ये मेरे औकात का ही नहीं है, मैं मेहनत क्यों करूँ? ठीक है, हम लोग मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, तो बस रोटी कपड़ा मकान, that's much, that's it, that's it is enough for us. तो कैसे होगा? नहीं हो सकता है ना। वही बात है, आपको ज़िंदगी में क्या चाहिए ये सिर्फ और सिर्फ आपको पता है। तो सपने आपके हैं तो मेहनत भी आप ही को करना पड़ेगा। और हसल होता है ना, हसल एक इंसान का ऐसा चीज़ है जो कि इंसान को कहीं से कहीं पहुंचा सकता है। सक्सेस, कोई सक्सेसफुल इंसान के पास कोई ऐसा फॉर्मूला नहीं है, कोई ट्रिक नहीं है जो कि मतलब ईजिली, ईजी वे में वो फाइनेंशियली फ्री हो जाता है। फाइनेंशियली फ्री होने का कोई भी ऐसा ट्रिक नहीं है, बस एक ही ऐसा ट्रिक है कि आप परसिस्टेंस के साथ काम करो, आप में वो दृढ़ता होनी चाहिए, चाहे कितना भी मुश्किल आए, कितना भी कुछ हो, आपको ये काम करना है मतलब करना है, कोई उससे रोक नहीं सकता है। तो परसिस्टेंस होना चाहिए, हार्ड वर्किंग तो होना ही चाहिए, लेकिन हार्ड वर्किंग उतना ज़्यादा मैं, उम, क्या बोलती हूँ, उसको टॉप प्रायोरिटी भी नहीं रखती हूँ, क्योंकि हार्ड वर्क तो बहुत सारे ऐसे लोग कर रहे हैं। एक मज़दूर भी दिन भर, इतनी गर्मी पड़ रही है फिर भी वो ईंटा ढो रहा है, फिर भी वो घर बना रहा है, फिर भी वो अपना काम कर रहा है, लेकिन क्या उसके पास उतने पैसे हैं? नहीं। हार्ड वर्क करना ज़रूरी नहीं है, स्मार्ट वर्क करना ज़रूरी है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आप स्मार्ट वर्क कैसे करते हो, आप एक स्मार्ट मूवर हो कि नहीं। एक टाइम ऐसा था जो सत्रह दो हज़ार अठारह के टाइम पे जब लोग कुछ भी करते थे, नाइनटीन नाइन्टीज़ का ऐसा टाइम था जब लोगों की नौकरी ऐसी हो जाती थी, तो हर एक चीज़ का हवा चलता है। और अभी आप देखो कि आपका जो स्टेप होगा, जो नेक्स्ट स्टेप होगा, आप किस तरफ आप उसको टर्न करते हो, सो दैट आपके लाइफ में भी एक टर्निंग पॉइंट आए और बहुत कुछ अच्छा हो, बहुत कुछ बेहतरीन हो। तो आई होप जो भी वीडियो है आपको पसंद आई होगी, जो भी मैंने बात कही है वो आपको समझ में आई होगी। Okay then bye, take care, love you all. इस वीडियो को मैक्सिमम शेयर कर देंगे। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और ऐसे ही आपको वीडियो मिलते रहेगी डेली बेसिस पे। अ, मैं कोशिश करूँगी इन्फॉर्मेटिव वीडियो हो और इससे आपको कुछ ना कुछ वैल्यू मिले। और अगर आप अभी तक बने हैं, देख रहे हैं इस वीडियो को, तो डेफिनेटली जो गलतियाँ मेरे से हुई है वो मैं नहीं चाहती हूँ कि आप वो गलतियाँ करो। और ज़िंदगी में आगे बढ़ना है ना तो बॉस मेहनत तो करना पड़ेगा, क्योंकि मिडिल क्लास ये जो टैग है ना, ये सिर्फ और सिर्फ आप हटा सकते हो। मेरे को डेफिनेटली ये आप पे ट्रूथ, अ, मतलब होता है ना, एक भरोसा है, ट्रस्ट है कि डेफिनेटली ऐसा होगा। Okay then bye, love you all, good night.